Hello everyone, welcome to my channel. KBC के मंच पर जब अमिताभ बच्चन से एक दर्शक ने ये पूछा कि आप दौड़ते हुए क्यों सीट तक पहुंचते हैं, तब अमिताभ बच्चन ने जवाब दिया, क्योंकि आज की ज़िंदगी में चलना नहीं है, आज की ज़िंदगी दौड़ने का नाम है। और Kalyug में इंसान दौड़ता चला जा रहा है, कहाँ तक उसे दौड़कर जाना है, किस ऊंचाई को छूनी है और कहाँ उसे पहुँचना है। आज इंसान बस और चाहिए और चाहिए और चाहिए, यानी संतुष्टि नहीं है और जीवन केवल भागने का नाम रह गया है। जहाँ इंसान सोच रहा है कि अपने जीवन काल में वो ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें हासिल कर ले। स्पीड के इस दौर में क्या कोई ऐसा होगा जो Kalki Avatar की स्पीड को match कर पाएगा? जिस प्रकार हरि अनंत हरि कथा अनंता, उसी प्रकार 5G के युग में जहां इंसान आज 5G का मोबाइल इसलिए लेना चाहता है कि वो 5G का डेटा इस्तेमाल करके फटाफट कोई भी चीज़ अपलोड भी कर ले, डाउनलोड भी कर ले। उसके पास डेटा की स्पीड इतनी ज़्यादा हो कि फटाफट उसका काम मिनटों में आगे की ओर बढ़ता जाए और स्लो डेटा होने की वजह से, स्लो इंटरनेट होने की वजह से उसके काम में कहीं कोई बाधा ना आए। आज टेक्नोलॉजी का सहारा लेकर नासा के वैज्ञानिक भी नए-नए तरीके से स्पेस के बारे में जानकारी हासिल कर रहे हैं। टेक्नोलॉजी का ज़माना है, जितनी बड़ी टेक्नोलॉजी जो देश अपनी उन्नति के लिए ले रहा है जिसका काम, वो देश उतने ही ज़्यादा भव्य तरीके से इस दुनिया में उभर कर लोगों के सामने आ रहा है। 5G के टाइम में Kalki Avatar की स्पीड क्या हो सकती है, एक लाइन में मैं समझाऊंगी, फिर आगे की बातें। अगर हम चलते हैं एक कदम, कल्कि भगवान के हजार कदम, यानी हम जितनी देर में, जितने समय में एक कदम चलते हैं, कल्कि देव की स्पीड उतने ही समय में हजार कदम चलने जैसी है। जिस प्रकार की वामन अवतार ने, जो बहुत छोटे थे हाइट में, जिसे देखकर राजा बाली को भी ये अनुमान हो गया था कि ये छोटा सा बालक तीन पग भूमि ही तो मांग रहा है, तीन पग भूमि यदि मैं दे दूं तो भला मेरा क्या बिगड़ सकता है, और ये लेगा ही बालक तीन पग भूमि तो कितना ले लेगा। लेकिन वामन अवतार ने अपनी वो लीला दिखलाई कि राजा बाली का पूरा अहंकार चूर-चूर हो गया। क्या उनके तीन पग हमारे तीन कदम जितने थे? नहीं। यही है हरि की लीला। आज कल्कि देव जब हमारे एक कदम से मैच नहीं कर पा रहे हैं, आज जब कल्कि देव के हजार कदमों से हमारा एक कदम मैच नहीं कर पा रहा है, तब भला कैसे हम श्री हरि की स्पीड को मैच कर पाएंगे। वो छद्मवेश में पूरी दुनिया में घूमते रहेंगे, कब कहां पलक झपकते किस रूप में किसके सामने प्रकट हों पता नहीं चलेगा। विष्णु भगवान ने जब जब अवतार लिया, अपने जन्म में अपनी कुछ लीलाएं ऐसी दिखलाई कि लोग भी आश्चर्यचकित हो गए। श्री कृष्ण ने तो बाल्यकाल में ही अपनी लीलाओं को दिखाकर लोगों को जानकारी दे दी थी कि वो कोई साधारण नहीं है। कल्कि देव भी भले ही लोगों के समक्ष शारीरिक रूप में उपस्थित नहीं है, लेकिन वो अपना कार्य सूक्ष्म रूप में रहकर कहीं ना कहीं प्रकट होकर किसी भी प्रकार से कर ले रहे हैं। तो 5G के युग में जब हम चले एक कदम, कल्कि चले हजार कदम, तो सोच लीजिए कि उनकी स्पीड क्या हमारा 5G match कर पाएगा? बिल्कुल नहीं। आज का साइंस, आज का मानव चाहे दौड़ लगा ले जीवन की रेस में, लेकिन कल्कि अवतार की स्पीड ऐसी जिसे कभी कोई छू भी नहीं सकता। तभी तो वो आए हैं इस धरा पर सतयुग की स्थापना करने एवं अत्याचारियों का और ऐसे असुरी शक्तियों का नाश करने जिन्होंने स्वर्ग रूपी धरती को नर्क बना दिया और चारों तरफ विषैला धुआं का वो फैलाव आज नजर आता है जिसमें इंसान देख ही नहीं पा रहा वास्तव में आने वाला समय कितना भयानक है। बस वो जीवन भर दौड़ता चला जा रहा है, कहाँ तक दौड़ेगा उसे भी नहीं पता।
तो जीवन चलने का नाम नहीं, दौड़ने का नाम है, ऐसा अमिताभ बच्चन ने कहा। लेकिन जब आप जीवन में दौड़ते हैं तो आपकी स्पीड भले ही कितनी अधिक क्यों ना हो, लेकिन कल्कि देव चलते नहीं, दौड़ते नहीं, बल्कि उड़ते हैं, हवा में उड़ते हैं। उड़ने की ताकत है उनमें, और पलक झपकते ही कभी यहाँ तो कभी वहाँ, कभी कहाँ नहीं पता, लेकिन वो पलक झपकते ही अपनी लीला दुनिया वालों के सामने इस प्रकार करते हैं पेश कि दुनिया जब तक सोचे, समझे, जाने और जानकारी प्राप्त करे कि ये क्या हो गया, तब तक कल की लीला ऐसी होती है कि बस सिर्फ उसकी यादें लोगों के जहन में रह जाती हैं। तो कल्कि देव की स्पीड आज का मानो चाहे जितनी अधिक उन्नति कर ले, लेकिन कभी भी match नहीं कर पाएगा। इसलिए मैं लिखती हूँ unmatchable Kalki Avatar. Thank you very much for watching my video.